नमस्ते साथियों, मैं सूरज छेत्री आप लोग सभी को Farming India यूट्यूब चैनल पे स्वागत करता हूं। बहुत सारे लोग मुझे ये सवाल करते हैं कि अगर हम सोनाली मुर्गियों को अंडे उत्पादन के लिए पालते हैं तो उन्हें कौन से समय में क्या फीड खिलाना चाहिए ताकि मुर्गियां समय पर अंडे दे और उसके साथ साथ मुर्गियों का जो अंडों का प्रोडक्शन है वो भी ज़्यादा हो, यानी कि मुर्गियाँ ज़्यादा मात्रा में अंडे दे। तो इसी बारे में अभी मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाला हूँ, तो प्लीज़ आप लोग ये वीडियो पूरे लास्ट तक ध्यान से देखना। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले ही मैं आप लोग सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहता हूं, अगर आप लोग इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को SUBSCRIBE करके उसमें जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर लीजिए ताकि सबसे पहले आप लोगों को वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। देखिए साथियों, सोनाली मुर्गियों को हम अंडे उत्पादन के लिए भी पाल सकते हैं और मांस उत्पादन के लिए भी पाल सकते हैं। अगर हम सोनाली मुर्गियों को मांस उत्पादन के लिए पालते हैं तो उन्हें अलग फीड देना होता है और अगर हम सोनाली मुर्गियों को अंडे उत्पादन के लिए पालते हैं तो उन्हें अलग फीड देना होता है। अगर हम सोनाली मुर्गियों को अंडे उत्पादन के लिए पालते हैं और उस समय अगर हम सोनाली मुर्गियों को मांस उत्पादन के लिए पाले जाने वाले मुर्गियों को जो फीड दिया जाता है उसे देते हैं तो उसके वजह से मुर्गियां समय पर अंडे नहीं देती है और उसके साथ साथ उनको उनका जो अंडों का प्रोडक्शन होता है वो कम हो जाता है। देखिए साथियों, मांस उत्पादन के लिए पाले गए मुर्गियों को हम जो फीड देते हैं उसमें ज़्यादा पोषक तत्व होता है, जिसके कारण मुर्गियों का जो वज़न होता है वो जल्दी बढ़ता है और उसके साथ साथ मुर्गियों का चर्बी भी बढ़ जाता है। और चर्बी ज़्यादा बढ़ने के कारण या मुर्गियों का वज़न जल्दी बढ़ने के कारण मुर्गियां समय पर अंडे नहीं देती है और उनका अंडों का प्रोडक्शन भी कम हो जाता है। इसलिए हमें ये पहले ही निर्णय लेना है कि हमें मुर्गियों को अंडे उत्पादन के लिए पालना है या मांस उत्पादन के लिए पालना है। देखिए, अगर आप लोग सोनाली मुर्गियों को अंडे उत्पादन के लिए पालते हैं तो एक दिन से लेकर तीस दिन तक सोनाली के चूजों को देसी या ब्रॉयलर मुर्गियों के लिए जो प्री स्टार्टर फीड आता है वो खाने के लिए देना है। आप लोग चिक्रम फीड भी उन्हें खाने के लिए दे सकते हैं। और उसके बाद इकतीस नंबर दिन से लेकर एक सौ बीस नंबर दिन तक सोनाली मुर्गियों को ग्रोवर फीड खाने के लिए देना है। और उसके बाद एक सौ इक्कीस नंबर दिन से लेकर जब तक सोनाली मुर्गियां अंडे देना चालू नहीं करती है तब तक सोनाली मुर्गियों को प्री लेयर फीड खाने के लिए देना है। और जब मुर्गियां अंडे देना शुरू कर देगी तब से मुर्गियों को लेयर फेस वन फीड खाने के लिए देना है। और जब मुर्गियों का एक सौ पचहत्तर नंबर दिन हो जाएगा तो एक सौ पचहत्तर नंबर दिन से सोनाली मुर्गियों को लेयर फेज टू फीड खाने के लिए देना है। मैं फिर एक बार रिपीट कर देता हूँ, एक दिन से लेकर तीस दिन तक सोनाली के चूजों को प्री स्टार्टर फीड खाने के लिए देना है। इकतीस नंबर दिन से लेकर एक सौ बीस नंबर दिन तक सोनाली मुर्गियों को ग्रोअर फीड खाने के लिए देना है। एक सौ इक्कीस नंबर दिन से लेकर जब तक सोनाली मुर्गियां अंडे देना चालू नहीं करती है तब तक सोनाली मुर्गियों को प्री लेयर फीड खाने के लिए देना है। और उसके बाद जब मुर्गियां अंडे देना शुरू कर देगी तब से सोनाली मुर्गियों को लेयर फेस वन फीड खाने के लिए देना है। और जब मुर्गियों का एक सौ पचहत्तर नंबर दिन हो जाएगा तो एक सौ पचहत्तर नंबर दिन से सोनाली मुर्गियों को लेयर फेज टू फीड खाने के लिए देना है।
आशा करता हूँ साथियों इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों को एक जानकारी प्राप्त हो गया होगा। तो अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा और वीडियो से कुछ सीखने को मिला तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करना और दोस्तों के साथ और अपने परिवार के साथ वीडियो को शेयर ज़रूर करना। तो साथियों आज के लिए बाय बाय, मिलते हैं फिर एक ज़बरदस्त वीडियो के साथ।